नमस्कार इस वेबिनार में उपर आपुस्तित सभी महानुभाओं का स्वागत है आज का नया भारत नए वर्ग कल्चर के साथ आगे बढ़ रहा है इस बार भी बजेट की खुब वहवाई हुई है देश के लोगों ने इसे बहुत पॉजिटिव तरीके से लिया है अगर पुराना वर्ग कल्चर होता तो इस तरह के बजेट वेबिनार्ज के बारे में कोई सोचता ही नहीं लेकिन आज हमारी सरकार बजेट के पहले भी और बजेट के बाद भी हर स्टेक होल्डर के साथ ले विस्तार से चर्चा करती है उनको साथ ले करके चलने का प्रयास करती है बजेट का मैक्सिमम आउटकम कैसे आएं बजेट का इंप्लिमेंटेशन तय समय सीमा के भीतर कैसे हो जो लक्ष बजेट में तय किये गए हैं उन्हें प्राप्त करने में ये वेबिनार एक कैटलिस्ट की धरक काम करता है आप भी जानते हैं कि मुझे हेड अब दे गवर्मेंट के तौर पर काम करते हुए 27 से भी अधिक समय का अनुभव रहा है इस अनुभव का एक निचोड ये भी है कि जब किसी नितिकत निनने से सबी स्टेक होल्डर जुड़ते हैं तो रिजल्ड भी मन चहां आता है समय सीमा के भीतर आता है हमने देखा है कि बीते कुछ देनों में जो वेबिनार हुए उसमें हजारों लोग हमारे साथ जुड़े दीन भर सब लोग मिल करके बहुत ही गहन मंतर करते रहे और मैं कह सकता हूं कि बहुत ही महत्वपन सुझावाए और आगे के लिए जो बजेट है उसी पर ध्यान केंद्रित के है और उसी मैंसे कैसे आगे बढ़ा जाए बहुत उत्तम सुझावाए अब आज हम देश के टूरिजम सेक्टर के काया कल्प के लिए ये बजेट वेबिनार कर रहे है जाथियों भारत में हमें टूरिजम सेक्टर को नई उंचाई देने के लिए आउट आप दे बॉक्स सोचना होगा और लॉंग टम प्लानिंग करके चलना होगा जब भी कोई टूरिस्ट डेस्टिनेशन को विख्सित करने की बात आती है तो कुछ बाते बहुत महत्वपड होती है जैसे उस थान का पोटेंशल क्या है इस जो ट्राविल के लिए वहां की इंफ्राट्रेक्टर नीड क्या है उससे कैसा पुरा करेंगे इस पूरी टूरिस्ट डेस्टिनेशन को प्रमोशन के लिए हम और क्या-क्या नए तरीके अपना सकते हैं इन सारे समालों का जवाब आपको भविश्च का रोड मैप बनाने में बहुत मदद करेगा अब जैसे हमारे देश में टूरिजम का पोटेंशल बहुत ज्यादा है Coastal Tourism, Beach Tourism, Mangrove Tourism, Himalayan Tourism, Adventure Tourism, Wildlife Tourism, Ecotourism, Heritage Tourism, Spiritual Tourism, Wedding Destination, Conferences के द्वारा टूरिजम, Sports के द्वारा टूरिजम, ऐसे अनेक छेत्र है अब देखिया रामायन सर्कीट, बुद्ध सर्कीट, कृष्णा सर्कीट, नौर्थी सर्कीट, गांधी सर्कीट सब हमारे महान गुरुपरम परा हुई, उनके सारे तिर्श खेत्र, पुरा पंजाब भरा पड़ा है हमें इन सभी को ध्यान बर रखते हुए, मिलकर के काम करना ही है इस वर्स के बजेट में, देश में, कम्पिटिटिव स्पिरिट से, चैलेंज रूट से देश के कुछ टूरिस्ट डेस्टिनेशन को डेवलप्मेंट के लिए सिले करने के बाद कही गई है यह चैलेंज हर स्टेक होलडर को साथ मिलकर प्रयास करने के लिए प्रेदित करेगा बजेट में तूरिस्ट डेस्टिनेशन इसके एक होलिस्टिक डेवलप्मेंट पर भी फोकस किया गया है इसके लिए अलग-अलग स्टेक होलडर को हम कैसे एंगेज कर सकते हैं इस पर विस्तार से चर्चा होनी चाहिए साथियों जब हम टूरिजम की बात करते हैं तो कुछ लोगों को लगता है कि एक फैंशिशा शब्दा है समाथ के हाइंकम ग्रूप से और उनी लोगों को रिप्रेजन करता है लेकिन भारत के संदर्ब में देखें तो टूरिजम का धायरा बहुत बड़ा है बहुत पुराना है सद्यों से हमारे यहां यात्राइ होती रही है यह हमारे सांस्कृतिक सामाजिक जीवन का हिस्सा रहा है और वो भी जब संसाधन नहीं थे यातायात की व्यवस्ता ही नहीं थी भाँत कठिना ही होती थी तब भी कष्ट उठा कर लोग यात्राओं पर निकल पड़ते थे चारधाम यात्रा हो द्वादस जोतिलिंग की यात्रा हो 51 शक्तिपीट की यात्रा हो ऐसी कितनी ही यात्रा है हमारे आस्था के स्थलों को जोडती थी हमारे यहां होने वाली यात्राओं ने देश की एक्ता को मजबूत करने का भी काम किया है देश के कितने ही बड़े बड़े शहरों की पूरी अर्थ विवस्ता उस पूरे जिले की पूरी अर्थ विवस्ता यात्राओं पर ही निर्भर थी यात्राओं कि इस पुरातन परंपरा के बावजूद दुर्भागी रहा कि इन स्थानों पर समय के अनुकुल सुविधाय बढ़ाने पर ध्यान नहीं दिया गया पहले सेक्ड़ों वर्षों की गुलामी और फिर आज़ादी के बाद के दस्थानों में इन स्थानों की राजरितिक उपेक्षा ने देश का बहुत नुक्षान किया अब आज का भारत स्थिती को बदल रहा है जब यात्रिक्यों के लिए सुविधाय बढ़ती है तो कैसे यात्रियों में आकर्षन बढ़ता है उनकी संख्या में भारी वृद्धी होती है और ये भी हम देश में देख रहे हैं जब बारणसी में काशी विश्वना धाम का प सब्तर असी लाग के आस्पासी लोग मंदिर के दर्षन के लिए आते थे काशी विश्वनात धाम का पुन्दर निर्मान होने के बाद पिछले साल बारणसी जाने वाले लोगों की संख्या साब करोड को पार कर गई है इसी तरह जब केदार घाटी में पुन्दर निर्मान साल पंद्रा लाग से जादा सध्धालू बाबा के दार के दर्षन के लिए गए अगर मेरा गुजरात का पुराना अनुभव है वहां का भी अनुभव आपसे शेयर करता हूं गुजरात में पावागड करके एक तिर्षक्षत रहें बड़ोदा के पास जब वहां का पुन अनुद्दार हुआ कुछ इंफ्रास्ट्रेक्टर बना सुविधाय बनी तुछ पावागड मंदिर के पुनन निर्मान के बाद नव निर्मान के बाद करीब करीब 80,000 लोग वहां आउस्टन आते हैं यानि सुविधाय बढ़ी तो इसका सीधा प्रभाव यात्रियों की संख्या पर पड़ा तूरिजम को बढ़ाने के लिए उसके सराउंडिंग जो चीजे होती वो भी बढ़ने लग गई है और ज्यादा संख्या में लोगों के आने का अर्थ है स्थानिय स्तर पर कमाई के ज्यादा आउसर रोजगार स्वरोजगार के ज्यादा मोके अब देखिए दुनिया की सबसे उंची प्रतिमा स्टेची ओफिनिटी का भी उधान देखा यह प्रतिमा बनने के बाद एक साल के बितरी 27 लाख लोग उसे देखने के लिए पहुँचे यह दिखाता है कि भारत के विविन्न स्थलों में अगर सिविल एपेनिटी बढ़ाई जाएं वहाँ डिजिटल कनेक्टिविटी अच्छी हो होटेल होस्पिटल अच्छे हो गंदगी का नामों निशान ना हो बहतरीन इंफ्रास्रक्टर हो तो भारत के टूरिजम सेक्टर में कही गुना वृद्धी हो सकती है साथियों मुझे आपसे बात करते हुए एमदबा शेहर में कांकरिया ताराग है उस कांकरिया लेग प्रोजेक्ट के विशे में भी कुछ करने का मन करता है अब ये कांकरिया लेक प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले वहाँ आम तोर पर लोग जाते नहीं थे वहाँ से गुजरना पड़े तो गुजरे लेगे वहाँ कोई जायता ही नहीं था हमें वहाँ नहीं सिर्फ लेक का रीडेवलप्मेंट किया बल्कि फूड स्टोर्स में काम करने वालों को स्किल डेवलप्मेंट भी किया आधुनी गिन्सवासर साथ हमने वहाँ स्वच्छता पर भी बहुत जोड दिया अब कल्पना कर सकते हैं कि आज वहाँ एंट्री फी होने के बावजूद भी आउस्ट अन प्रतिश दिन दस जार लोग मुलाकात करते हैं ऐसे ही तरीकों से हर टूरिश्ट डेस्टिनेशन अपना एक रेविन्यू मोडल भी विक्सित कर सकता है साथियों यह वो समय है जब हमारे गाउं भी तूरिजम का केंद्र बन रहे हैं बहतर होते इंफ्रास्ट्रक्टर के कारण हमारे दूर सुदूर के गाउं अब तूरिजम के मैप पर आ रहे हैं केंद्र सरकार ने बॉर्डर किनारे पर बसे जो गाउं है वहाँ वाइब्रेंट बॉर्डर विले योजना शुरू किये है ऐसे में होमस्टे छोटे होटल छोटे रिस्टरंड हो ऐसे अनेक बिजनेस के लिए लोगों को जादा से जादा सपोर्ट करने का काम हम सब को मिल करके करना है साथियो आज एक बात में भारत आ रहे है फोरेंट टूरिस्ट के संदर्व में भी बताऊगा आज जिस तरह दुनिया में भारत के पति आकर्शन बढ़ रहा है भारत आने वाले विदेशी टूरिस्टों की संख्या भी बढ़ रही है पिछले साल जनवरी में सिर्फ दो लाग विदेशी टूरिस्टों की आई थे जबकि इस साल जनवरी में आट लाग से जादा विदेशी टूरिस्ट भारत आए विदेश्ट से जो टूरिस्ट भारत आ रहे हैं, हमें उन्हें भी प्रोफाइल करके अपना टार्गेट ग्रुप तै करना होगा विदेश्ट में रहने वाले वो लोग, जिनमें जयाता से ज़्यादा खर्च करने की छम्ता होती है हमें उन्हें जादा से जादा संख्या में भारत लाने के लिए विशेश रणनीती बनाने के आवश्यक्ता है। ऐसे टूरिस्ट बले ही कम दिन भारत में रहेंगे लेकिन जादा राशी खर्च करके जाएंगे। आज जो विदेशी टूरिस्ट भारत आते हैं वो आउसतन सत्रासो डॉलर खर्च करते हैं जबकि अमेरिका में इंट्रनेशनल ट्राविलर आउसतन पचीसो डॉलर और आस्ट्रेलिया में करीब पांच हजार डॉलर्स खर्च करते हैं भारत में भी हाइस स्पेंड टूरिस्ट को आफर करने के लिए बहुत कुछ है हर राज को इस सोच के साथ भी अपनी टूरिजम पॉलिसिक में बड़लाव करने की जरुवत है अब जैसे मैं आपको एक और उधान दूँगा सामान्य तोर पर कहां जाता है कि सबसे ज़्यादा किसी स्थान पर रुकने वारा जो टूरिस्ट होता है वो बड़ वचर होता है ये लोग महिनों महिनों किसी देश में डेरा डाले रहते हैं भारत में इतने भांती भांती प्रकार के पक्षी है हमें ऐसे पोटेंशल टूरिस्ट को भी टार्गेट करके अपनी नीतियां बनानी होगी साथियों इन सब प्यासों के बीश आपको टूरिजम सेक्टर की एक बेसिक चुनावती पर भी काम करना है यह हमारे हां प्रोफेशनल टूरिस्ट गाइड की कमी गाइड के लिए स्थानिये कॉलेजों में सर्टिपिकेट कोर्स हो कॉंपिटिशन हो बहुत अच्छे नवजवान इस प्रोफेशन में आगे आने के लिए मेहनत करेंगे और हमें शांदार अनेक भाषा बोलने वाले अच्छे टूरिस्ट गाइड मिलेगे उसी प्रकार से डिजिटल टूरिस्ट गाइड भी अब तो अवेलेबल है टेक्नोलोजी का उप्योग करके भी कर सकते हैं किसी एक विशेश टूरिस्ट गाइड काम कर रहे हैं उनकी एक स्पैसिफिक ड्रेश या वर्दी भी होनी चाहिए इससे लोगों को पहली नजर में पता चला जाएगा यह सामने वाला जो वेक्ति है वो टूरिस्ट गाइड है और वो हमारी इस काम में मदद करेगा हमें यह याद रखना होगा कि जब कोई भी टूरिस्ट किसी स्थान पर पहुंता है तो उसके नमन में सवालों का भंडार भरा होता है वो अनेख सवालों के तक्काल समाधान चाहता है ऐसे में गाइड उन सभी सवालों के जबाब खोजने में उनकी मदद कर सकता है साथियों मुझे भी स्वास है इस वेबिनार के दौरान आप टूरिजम से जुड़े हर पहलू पर गंभीरता से विचार करेंगे आप बहतर सॉलुशन के साथ सामने आएंगे और मैं एक और बात कहना चाहता हूँ जैसे टूरिजम के लिए हम हमाली जे हर राज एक या दो भावत अच्छे टूरिज़े डेस्टेशन पर जोड लगाता है तो एक शुरुवात कैसे कर सकते हैं हम ताय करें कि पर स्कूल से बच्चे जो टूरिज के रूप में निकलते हैं हर स्कूल करते ही हैं यात्रा के लिए निकलते ही हैं दो दिन तीन दिन के कारकम बनाते हैं तो आप ताय कर सकते हैं कि फ़लाने जेस्टिशन में शुरू में पर दे हंडेड लोग स्टूडन्स आएंगे, फिर पर दे टू हंडेड आएंगे, फिर पर दे थी हंडेड आएंगे, फिर पर दे थाउजंड आएंगे, अलग-अलग स्कूल के आएंगे वो खर्चा करते ही हैं, यहां जो लोग हैं उनको लगेगा इतनी बड़ी संख्या मे लोग आ रहे हैं, चलो ये विवस्ता कड़ी करो, ये दुकान कड़ी करो, पानी की विवस्ता करो, अपने आप शुरू हो जाएगा, अगर मान लीजे हमारे सभी राज्य ताय करें, कि नौर्थ इसके अस्ट लक्ष में हमारे आठ राज्य हैं, हम हर वर्ष आठ नौर्थ इसके एक राज्य में पात दिन, साथ दिन टूर करेगी, दूसरी उनिवर्सिटी दूसरे राज्य में टूर करेगी, तीसरी उनिवर्सिटी तूर, आप देखे, आपके राज्य में आठ उनिवर्सिटी ऐसी होगी, जहांके हमारी युगकों को नौर्थ इसके आ सीज़ और विदेशे तो लोग जाते हैं क्या हमारे राज्यों में वेडिंग डेश्टिनेशन के रूपे स्पेशल पैकेज गोसित कर सकते हैं और मैं तो कहुंगा कि हमारे देश में वात्राण बनाना चाहिए कि गुजरात के लोगों को लगना चाहिए कि दो हजार चोविस में अगर हमारे यहां से साधियों के लिए वेडिंग डेस्टिनेशन होगा तो तमिल नाडू में होगा और तमिल पद्दधी से हम शाधी करवाएंगे घर में दो बच्चे हैं तो कोई सोचेगा कि एक हम अश् का बड़ा कारोबार की संभावना है हमारे देश का टॉप क्लास के लोग विदेश जाते होंगे लेकिन मिल्ल क्लास अपर मिल्ल क्लास के लोग आजकल बेडिंग डेस्टिनेशन पर जाते हैं और उसमें भी जम नयापन होता है तो उनकी जिन्दगी में यादगार हो जाता है हमने इस दिशा को अभी तक उप्योग नहीं कर रहे हैं कुछ इन्हें गुने स्थान अपने तरीके से करते हैं उसी प्रकार से कॉन्सी आज दुनिया के लोग कांफेरंस के लिए आते हैं हम ऐसा इंफ्रसक्चर तयार करें पॉब्लिक प्राइबेट मार्टर सिब से करें लोगों को कहें जमीन की कुछ ऐसी ववसाएं करें तो इस के लिए लोग आएंगे हैंगे तो हटल में विरू के बोड़ेंगे हस्पिटालिटी इंडुस्ट्री भी भड़ेगी याने एक पूरा एको सिस्ट्रिम डेवलोफ हो जाएगा उसी प्रकार ते स्पॉर्ट स्टूरीजम भी बहुत ख्षेत्रा है हम इन्वाइट करें अब देखिए अभी कतर में कि फुटबॉल मैच हुआ पूरे धुरियां का कतर की एकोनोमी में बहुत बड़ा प्रभाव हुआ उसका दुनियावर के लोग आये लंखों लोग आये हम छोटे से शुरू करें बहुत बड़ा हो सकता है हमें इन तरीकों को डूणना होकर उसके लिए फिर इंफ्रास्ट्र शुरू में लोग आये ना आये हम अपने स्कूल के बच्चों कॉलेज के बच्चों हमारे सरकार की मीटिंगों के लिए वहां जाना अगर हम अपने एक डेस्टिनेशन को महत्वत देना शुरू करेंगे तो अपने आप और लोग भी आना शुरू करेंगे और फिर वहां की कि दुनिया के हर कौने में पता हो कि अगर भार्ट जाते है तो ईजगा पे तो जाना ही चाहिए हर राज्यकों hोना चाहिए कि दुनिया के इतने देश के लोग मेरी हां आते हैं कि दुनिया के इतने देशों को हम टार्गेट करेंगे हम वहां की MBC को लिटरेचर भेंजेंगे वहां की MBC को हम सब कहेंगे कि देखिए आप टूरिस्टिकों को लिए मदद चाते हैं हम यह मदद करते हैं हमें पूरी व्यवसा हमारे जो टूर ऑपरेटर्स हैं उनसे भी मेरा आगर है कि आ कोई टूरिस्ट डेशनेस्ट अब ऐसा नहीं होना चाहिए जिसकी एप युएन की सभी लेंग्वेजिज में ने और भारत की सभी लेंग्वेजिज में पना ओं अगर मैं सिरफ अंग्री जी और हिंदी में हमारी वेब साइट बना देंगे तो संबम नेरे इतना ही नहीं हमारे टूरिज डेस्टिनेशन पर साइनेजी सभी भाषाओं की होने चाहिए अगर तमील का कोई सामाने परिवार आया है बस ले करके चला है और वहां पर उसको तमील में अगर साइनेजी मिल जाते हैं तो वो बड़ी आसानी से पहुंच जाता है छोटी समझेगे तो हम अवश्य रुप से टूरिजम को वैज्ञानिक तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं मैं आपसे आशा करता हूं कि आज के इस वेबिनार में बहुत विस्तार से चाहिए करिए और रोजगार के बहुत सारे अवसर जैसे एगरिकल्चर में हैं जैसे रियल एस्ट डेवलोप्मेंट और इंफ्रासक्क्र में हैं टेक्स्टाइल में हैं उतनी ही तांकर टूरिजम के अंतर रोजगार की हैं बहुत अवसर हैं मैं आपको निमंत्रन देता हूं और आपको इस आज के वेबिनार के लिए बहुत सुभकामनाई देता हूं बहुत बहुत झाल